आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि करवा चौथ के दिन चंद्र देवता की पूजा कैसे करें और चंद्रदेव को कैसे अर्घ दें। देखिए, सबसे पहले हमें चाहिए एक लोटे में पानी, इसी से हम चंद्र देवता को अर्घ देंगे। तो इसमें मैंने गंगा जल, जल और दूध डाला है और थोड़े से फूल भी डाले हैं। आप चाहें तो लाल फूल भी डाल सकती हैं। देखिए, कुछ लोगों के यहाँ करवे से चंद्र देवता को अर्घ दिया जाता है और करवे में ही वो पानी भी भरते हैं, लेकिन हमारे यहाँ अर्घ देने के लिए अलग से लोटे में पानी लिया जाता है और हम इसी से चंद्र देवता को अर्घ भी देते हैं। तो आपके यहाँ जैसा रिवाज है आप वैसे कर सकते हैं। दूसरा, मैंने यहाँ पर हल्दी ले रखा है, कुमकुम ले रखा है, अक्षत ले रखा है और चंदन ले रखा है। ये सभी चीज़ें हम चंद्र देवता को अर्पित करेंगे। इसके बाद व्रत खोलने के लिए आप कोई भी मिठाई ले सकते हैं या जो भी मीठा आपने अपने घर में बनाया है, जैसे खीर, हलवा, आप चाहें तो उसे भी ले सकते हैं व्रत खोलने के लिए। इसके बाद हम व्रत खोलने के लिए पानी का लोटा लेंगे। आप चाहें तो गिलास में भी पानी ले सकती हैं और यही पानी पी करके आपको व्रत अपना खोलना है। उसके बाद हमें चाहिए एक दीपक। तो आपको मिट्टी का दीपक लेना है। यही दीपक हम चलनी में रख करके चंद्र देवता के दर्शन करेंगे। और यहाँ पर मैंने फल ले रखा है, तो मैंने यहाँ पर दो केले ले रखे हैं चंद्र देवता को चढ़ाने के लिए। तो आप कोई भी फल ले सकती हैं और थोड़े से फूल भी लेंगे। इसके बाद हमें एक चलनी भी चाहिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पर स्टील की चलनी ली है। अगर आप प्लास्टिक की चलनी लेंगे और यहाँ पर जब दीपक रखेंगे इसमें, तो चलनी के जलने का डर रहता है और फिर मन में एक अपशकुन वाली बात आ जाती है। और अगर आप प्लास्टिक की चलनी यूज़ भी कर रहे हैं तो उसमें दीपक बिल्कुल भी ना रखें। तो तो देखिए, ये तो हो गई पूजन सामग्री। अब मैं आपको पूजन विधि बताती हूँ कि आपको चंद्र देवता की पूजा कैसे करनी है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि ये एक डेमो वीडियो है, अभी चंद्र देवता नहीं निकले हैं। बस मैं बस आपको एक पूजन विधि दिखा रही हूँ कि आपको करवा चौथ के दिन कैसे चंद्र देवता की पूजा करनी है। तो हमने जो भी हल्दी, कुमकुम, चंदन लिया है उसे हम चंद्र देवता को चढ़ाएंगे और अक्षत अर्पित करेंगे। फिर हम चंद्र देवता को अर्घ देंगे। तो देखिए, सबसे पहले थोड़ा सा जल डालें।
फिर हमें तीन बार परिक्रमा लेनी है। पहली एक परिक्रमा लेने के बाद हम थोड़ा सा जल चढ़ाना है, फिर दूसरी परिक्रमा लेने के बाद थोड़ा सा जल चढ़ाना है और फिर तीसरी परिक्रमा लेने के बाद थोड़ा सा जल चढ़ाना है। और अगर आप परिक्रमा करते वक्त जल चढ़ाना भूल जाते हैं तो जल चढ़ाने के टाइम पर आप सारा जल एक बार में ही चढ़ा दें और फिर अपनी जगह पर खड़ा होकर तीन बार परिक्रमा ले लीजिए। तो आप दोनों में से कोई भी तरीका अपना सकते हैं। और अब जो चलनी है उसमें हम दीपक रखेंगे और चंद्र देवता के दर्शन करेंगे। और चंद्र देवता को देखने के बाद आप इसी चलनी से अपने पति को देखें और उनकी भी आरती करें और पति के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। फिर आप इस दीपक को वहीं पर रख देंगे, मतलब वहीं पर जलता हुआ छोड़ देंगे। आप चाहें तो बालकनी में भी रख सकते हैं या फिर छत पर भी रख सकते हैं। और जो भी आप फूल फल लाए थे चंद्र देवता को चढ़ाने के लिए, मन ही मन उनका ध्यान करके यहाँ पर चढ़ा दीजिए या फिर रख सकते हैं। उसके बाद जो हम जल का लोटा लाए थे उसे आप अपने पति के हाथ से पानी पी सकते हैं। और पानी पीने के बाद जो भी आप मीठा या मिठाई आपके पास है उसे खाकर अपना व्रत तोड़ सकते हैं और फिर आप नीचे जा कर के खाना खा सकते हैं। तो इस तरीके से आप करवा चौथ के दिन चंद्र देवता की पूजा और उनको अर्घ दे सकती हैं और इसी तरीके से आप पति पूजन भी कर सकती हैं। तो अगर आपको मेरी पूजा विधि और समझाने का तरीका अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए।